नमस्कार, मैं शिवांगी वाजपेयी, आप देख रहे हैं BHARat SAMACHar. UTTAR PRADESH में हो रहे विधानसभा चुनाव के तीसरे चरण के लिए 25 जनवरी यानी कि आज अधिसूचना जारी होने के साथ ही नामांकन प्रक्रिया शुरू हो रही है। कानपुर मंडल और बुंदेलखंड इलाके के 16 जिलों की 59 सीटों के लिए 1 फरवरी तक उम्मीदवार अपने पर्चे दाखिल कर सकते हैं। 1,16,12,000 पुरुष मतदाता हैं और इसी के साथ 99,62,324 महिला मतदाता हैं। इन विधानसभा सीटों पर 1096 थर्ड जेंडर के मतदाता भी इसमें शामिल है। तीसरे चरण में 16 जिलों की 59 सीटों पर चुनाव होना है। कानपुर मंडल और बुंदेलखंड इलाके में ये चुनाव, जिनको लेकर नामांकन, कुल मतदाता 2,15,75,430 और 1,16,12,010 पुरुष मतदाता हैं। 99,62,324 महिला मतदाता हैं इन विधानसभा सीटों पर और 1096 थर्ड जेंडर जो हैं वो इसमें मतदाता है। तीसरे चरण में 16 जिले हैं जिनकी 59 सीटों को लेकर नामांकन आज से शुरू हो जाएगा और 1 फरवरी तक ये नामांकन पर्चा जो है वो दाखिल कर सकेंगे उम्मीदवार अपने अपने। कोविड गाइडलाइन के चलते ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों तरीके से सुविधाएं यहाँ पर नामांकन पत्र दाखिल करने के लिए दी गई हैं उम्मीदवारों को। तो 1 फरवरी तक दाखिल करने का यहां पर वक्त दिया गया है। 1 फरवरी तक पर्चा दाखिल कर सकते हैं उम्मीदवार अपने अपने। और ये 16 जिले के 59 विधानसभा सीटें हैं जिसको लेकर ये नामांकन आज से शुरू हो रहा है। 15 सीटें अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित है। इसमें कोरोना संक्रमण को देखते हुए केंद्रीय चुनाव आयोग ने प्रत्याशियों को सुविधा दी है और इसके लिए देखिए वेब पोर्टल जो है उसके जरिए आप ऑनलाइन भी आवेदन की सुविधा पा सकते हैं। सुविधा.eci.government.in के माध्यम से आप ऑनलाइन आवेदन की सुविधा जो है वो उपलब्ध कराई गई है आपको। इसके जरिए भी आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं नामांकन के लिए। तो 16 जिले जिनकी 59 विधानसभा सीटें हैं और इन 59 विधानसभा सीटों को लेकर नामांकन आज से शुरू है। 1 फरवरी तक यहां पर पर्चे दाखिल कर सकते हैं उम्मीदवार अपने अपने। तो अब तक दो चरणों के जो नामांकन पत्र हैं वो दाखिल किए जा चुके हैं उम्मीदवारों की तरफ से और इसी के साथ अब तीसरे चरण को लेकर भी नामांकन दाखिल करने की तारीख आज से 1 फरवरी तक और इसी के साथ ऑनलाइन आवेदन की सुविधा भी दी गई है। नामांकन के समय प्रत्याशी को जुलूस की अनुमति नहीं होगी और तीसरे चरण में कुल 2,15,75,000 से ज्यादा मतदाता हैं इन 59 विधानसभा सीटों पर वोट करने के लिए। और हमारे साथ हमारे तीन सहयोगी जुड़ चुके हैं। फिरोजाबाद से जितेंद्र हमारे साथ जुड़ चुके हैं, सज्जा हमारे साथ झांसी से जुड़ चुके हैं और विवेक हमारे साथ कानपुर से जुड़ चुके हैं। सबसे पहले कानपुर का ही रुख करेंगे। विवेक, आज 11 बजे से शुरू हो जाएंगी नामांकन की प्रक्रिया और किस तरीके से कितनी जगह पर ये सुविधाएं लोगों को दी जा रही हैं आज नामांकन पत्र दाखिल करने के लिए?
देखिए शिवांगी, कानपुर में जो है 10 विधानसभा है जिसके नामांकन को लेकर यहाँ पर सारी तैयारियां कर ली गई हैं, जिसका यहाँ पर निरीक्षण भी यहाँ की जो जिलाधिकारी हैं, जिला निर्वाचन अधिकारी बनाई गई हैं नेहा शर्मा जी, उन्होंने यहाँ पर पूरा निरीक्षण किया। और यहाँ पर जो ACM की नई बिल्डिंग बनी है वहाँ पर 8 नामांकन स्थल बनाए जाएंगे और यहाँ पर जो तहसील स्थल बनाए गए हैं वहाँ पर 2 नामांकन स्थल होंगे। तो कुल मिला के यहाँ पर जो है 10 नामांकन स्थल बनाए गए हैं और यहाँ पर पूरी तरह से यहाँ CCTV कैमरों की निगरानी रखी जाएगी और यहाँ पर एक कंट्रोल रूम भी बनाया गया है कि जिस तरह से यहाँ पर प्रत्याशी आते हैं और यहाँ पर सिर्फ 5 लोगों को ही इजाज़त दी गई है कि प्रत्याशी समेत 4 लोग और अंदर जाएंगे। और इसके सिवा यहाँ पर पूरी तरह से इस पर रोक लगाई गई है कि कहीं ना कहीं जिस तरह से प्रत्याशी हर बार की तरीके ढोल नगाड़ों के साथ में और हजारों की तादाद में रैली लेकर आते थे, उस पर पूरी तरह से रोक लगा दी गई है। और इस पर एक मजिस्ट्रेट को 11 बजे से 3 बजे तक कंट्रोल रूम में ही रहने को बोला गया और उस पर जो आचार संहिता का उल्लंघन करेगा उसको लेकर पूरी यहाँ पर निगरानी रखने को बोला गया है। फिलहाल यहाँ पर जो सरसैया घाट चौराहा है वहाँ से बैरिकेडिंग लगा दी गई है और दूसरी तरफ जो चेतना चौराहा है वहाँ पर बैरिकेडिंग लगा दी गई है। तो फिलहाल यहाँ पर नामांकन की पूरी तैयारियां कर ली गई हैं और CCTV कैमरों की निगरानी के साथ यहाँ पर नामांकन कराए जाएंगे। ये नामांकन आज से शुरू होंगे और एक तारीख तक चलते रहेंगे। कहीं ना कहीं ये जो नामांकन होंगे वो 11 बजे से 3 बजे तक किए जाएंगे। शिवांगी।
जी, और अब चलेंगे झांसी, एस झा के पास हम। एस झा, झांसी में कितने नामांकन केंद्र बनाए गए, वहां पर आज किस तरीके से तैयारी है नामांकन पत्र दाखिल करने को लेकर, ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों तरीके से?
झांसी की बात करें तो झांसी में एक नामांकन बनाया गया है। यहाँ पर चारों विधानसभाओं के नामांकन पत्र जमा होंगे। आप देख सकते हैं जी झांसी कलेक्ट्रेट है हमारे पीछे, इसी में सभी प्रत्याशी भी नामांकन के पत्र जमा करने के लिए आएंगे। एक आपको बता दें कि CCTV कैमरे लगाए गए हैं, वीडियोग्राफी भी हो रही है, कहीं भी कोई भी बाहरी व्यक्ति अंदर ना आ पाए। लेकिन आपको बता दें प्रत्याशी के साथ एक दो व्यक्ति साथ जा सकते हैं अंदर, लेकिन जो व्यक्ति अगर ढोल नगाड़ों के साथ आता है उसके साथ कार्रवाई की जाएगी। लेकिन चप्पे चप्पे पे कलेक्ट्रेट के पास पुलिस तैनात कर दी गई है। लेकिन आपको बता दें कि 4 विधानसभाएं हैं, झांसी, बमीना, मऊरानीपुर, मौठ। आपकी जब चारों विधानसभा के प्रत्याशी इसी में आएंगे और आज से इसकी शुरुआत हो गई। 15 लाख से अधिक के वोट यहाँ पर मतदाता हैं जी।
और अब चलेंगे फिरोजाबाद, हम जितेंद्र का रुख कर लेते हैं। जितेंद्र, वहां पर आज नामांकन को लेकर क्या भी आप तैयारी देख पा रहे हैं?
देखिए शिवांगी, आज से नामांकन प्रक्रिया शुरू होगी और 1 फरवरी तक ये चलेगी। आज पहला दिन है तो ऐसी स्थिति में प्रत्याशी नामांकन करने का अभी कोई ऐसा जानकारी नहीं है, लेकिन कल से नामांकन प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। कल एक निर्दलीय प्रत्याशी हैं रामदास माना, वो नामांकन करेंगे। और साफ तौर पर जो कहा जाए कि व्यवस्थाओं की बात कर लें तो जो व्यवस्थाएं प्रशासन ने की हैं, चाक चौबंद की हैं, प्रयास ये किया है किसी भी तरह से आचार संहिता का उल्लंघन ना हो, क्योंकि जो चुनाव आयोग की गाइडलाइन है और कोविड की गाइडलाइन है, दोनों की कंप्लायंस करना जिला प्रशासन की जिम्मेदारी बनती है और प्रत्याशी की जिम्मेदारी बनती है।
हम्म हम्म हम्म
ऐसी स्थिति में सोशल मीडिया एक्टिव है, कहीं भी उल्लंघन होता है तो ईसी उसका संज्ञान लेगा। ईसी की जो शिकायत वाली एप्लीकेशन है उसको भी बहुत लोग मॉनिटर कर रहे हैं और जो सूचना मिलती है उल्लंघन की उस पर कंप्लेंट करते हैं। सबसे बड़ी एक सुविधा जो ऑनलाइन नामांकन की इस बार की है कोविड को दृष्टिगत रखते हुए, उसका बहुत प्रत्याशी स्वागत कर रहे हैं।
हम्म
उनका मानना है कि जिला प्रशासन में अगर कोई पर्चे में कमी आती है तो तमाम क्वेरी लगा के निरस्ती की स्थिति बन जाती है। जब हम ऑनलाइन आवेदन करेंगे तो ईसी के मॉनिटरिंग अधिकारी उसको देखेंगे तो बहुत सहज नहीं होगा हमारा आवेदन पत्र खारिज करना। तो ये सबसे बड़ी अच्छी सुविधा है जिसका जो प्रत्याशी अभिनंदन भी किया है।
हम्म
उनका कहना है कि बहुत ईजी है, भीड़ भाड़ से बचते हुए हम ऑनलाइन आवेदन करेंगे। दूसरी बात की जाए तो फिरोजाबाद में 5 विधानसभाएं हैं, टूडला, फिरोजाबाद, सिरसागंज, जसराना, इन सब शिकोहाबाद, इन पांचों विधानसभाओं के प्रत्याशी जमखम से जोर आजमाइश किए हुए हैं।
जी। हम्म जी।
हर सीट पर टक्कर है, हर प्रत्याशी के लिए वोटरों की पैनी नज़र है कि कौन जीतेगा कौन हारेगा। तो ऐसी स्थिति में जो प्रत्याशियों की दमखस जो जोर आजमाइश है वो कहीं ना कहीं नामांकन के दौरान ये लोग दिखाने का भी प्रयास करेंगे।
हम्म
ये सबसे बड़ा प्रशासन के लिए एक तरह से चेतावनी होगी कि उनकी जो जनसैलाब है, जो रैलियां हैं, जो आवेदन के दौरान हुजूम जाएगा, काफिला जाएगा वाहनों को, उसको कैसा रोका जाए।
हम्म
और ये कह देना बड़ा आसान है कि काफिला नहीं जाएगा, रोक सकते हैं। आप देखिएगा नामांकन होगा तो प्रत्येक जिले से भारी तादाद में पार्टियों के नेता कार्यकर्ता काफिले के साथ पहुंचेंगे और उसको कैसे रोकेंगे, किस तरह की कार्रवाई की जाएगी, ये समय समय पर आने वाले समय में मालूम पड़ेगा।
हम्म जी।
हालांकि आज से नामांकन प्रक्रिया शुरू हो जाएगी।
हम्म
आज जो सेट है उसकी भी बिक्री होगी। कई प्रत्याशियों ने सेट खरीदे हैं, ऑफलाइन आवेदन करने के लिए कलेक्ट्रेट में पहुंचेंगे।
हम्म
प्रशासन ने 3 बैरिकेड बनाए हैं, तो दोनों तरफ हाईवे को ब्लॉक किया गया है। सघन तलाशी के बाद व्हीकल को निकाला जाएगा और जिला मुख्यालय पर 2 बैरिकेड हैं, मुख्य द्वार से लेकर और दूसरे द्वार तक भी जगह जगह सघन तलाशी, पुलिस की जो तैनाती रहेगी।
हम्म हम्म
जिलाधिकारी आयोग ने बदले, एसएसपी आयोग ने बदले, दोनों अधिकारी नए हैं। ऐसी स्थिति में उनके लिए निष्पक्ष चुनाव कराना ईसी ने जिम्मेदारी दी है, उसका निर्वहन करना उनके लिए चुनौती है। देखना यह है कि इस चुनौती पर अधिकारी कितने खरे उतरते हैं और क्या नेताओं का नामांकन को लेकर प्रतिक्रिया रहती है, क्या अपग्रेड रहता है।
जी बिल्कुल। और चलेंगे एक बार फिर से हम कानपुर विवेक का रुख कर लेते हैं। विवेक, वहां पर ज्यादातर अगर देखा जाए तो नामांकन केंद्र जो बने हैं और जो ऑनलाइन सुविधा दी गई इस बार, तो ज्यादातर लोग किस तरीके से अपना रुझान दिखा रहे हैं, ऑफलाइन या ऑनलाइन?
देखिए, यहाँ तो जो जितने भी यहाँ प्रत्याशियों के अभी तक बीजेपी से टिकट कराए गए हैं वो पहले से ही यहाँ पर विधायक थे, तो उन लोगों को जो साफ तौर पर कहना है कि जिस तरह से यहाँ पर वो नामांकन कराने कलेक्ट्रेट परिषद पहुँचते हैं तो जो उनके कार्यकर्ता होते हैं वो भी साथ में होते हैं, तो ये जो ऑफलाइन की प्रक्रिया होती है ये इनको ठीक समझ में आती है, क्योंकि ये निरंतर जो है कई सालों से इस तरह का करते चले आ रहे हैं। लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ी बात है कि जो चुनौती है यहाँ पर प्रशासन के लिए कि जिस बार हर बार अपनी ताकत दिखाने के लिए यहाँ पर प्रत्याशी हजारों का हुजूम लेकर आते थे, वो कहीं ना कहीं इस बार भी देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पर जो प्रशासन है उसके लिए यहाँ पर कड़ी चुनौती होगी कि इस आचार संहिता के चलते ऐसे इनको कैसे रोका जाएगा, क्योंकि इस बार जो सबसे बड़ी बात है कि कोविड नियमों के पालन भी करने होंगे। तो यहाँ पर पूरी तरह से रैली पर रोक लगाई गई है और जो पूरा जुलूस निकालते थे उस पर रोक लगाई गई है। तो यहाँ के जब प्रत्याशी नामांकन कराने निकलते हैं तो उनके जो कार्यकर्ता होते हैं वो भारी संख्या में उमड़ते हैं। तो प्रशासन को सबसे बड़ी चुनौती होगी कि इन कार्यकर्ताओं को कैसे रोकेंगे। फिलहाल यहाँ पर जो जिला निर्वाचन अधिकारी बनाई गई हैं नेहा शर्मा, ये पहले भी कानपुर में रह चुकी हैं, फिलहाल यहाँ पर जिलाधिकारी बनकर कानपुर आई हैं।
हम्म
तो उनके लिए एक बड़ी चुनौती है कि किस तरह से ऐसे कार्यकर्ताओं को रोकेंगी और इस हुजूम को रोकेंगी। फिलहाल उन्होंने कंट्रोल रूम बनाया है और वहाँ पर एक मजिस्ट्रेट को तैनात किया है।
हम्म
वो 11 बजे से 3 बजे तक वहाँ पर रहेंगे और सीसीटीवी के जो पल पल की निगरानी वहाँ पर देखेंगे और जो भी आचार संहिता का उल्लंघन करेगा उसके ऊपर कहीं ना कहीं कार्रवाई करनी पड़ेगी।
हम्म
शिवांगी।
जी, और अब चलेंगे हम एसएस झा के पास, सीधे झांसी का रुख कर लेते हैं हम। एसएस झा, झांसी में इस बार जो लोग वहां पर आज नामांकन दाखिल करने आ रहे हैं केंद्रों पर, नामांकन केंद्रों पर, वहां पर किस तरीके से लोगों को एक एक करके अंदर ले जाने की अनुमति होगी, किस तरीके से वहां पर ये पूरी सुविधाएं जो हैं उनको देखा जा रहा है?
देखिए, 11 बजे से नामांकन की शुरुआत होगी, 3 बजे तक चलेगा। लेकिन अभी तक कोई प्रत्याशी अभी नहीं आया है। लेकिन यहाँ पुलिस व्यवस्था की टीम में यहाँ पे अधिकारी लोग लगे हुए हैं, सारे देख सकते हैं। पीछे हमारी लाइव टीम वगैरह भी आ गई है। लेकिन आपको बता दें, जिस तरीके से प्रशासन ने जो कहा है कि प्रत्याशी के साथ 2 लोग ही अंदर जा सकते हैं, इसके अलावा जो बाहरी लोग हैं बाहर रहेंगे। ढोल नगाड़े पर रोक लगाई गई है, लोग भीड़ भाड़ लेके आते थे उस पर रोक लगाई गई है। अगर ऐसा पाया जाता है उस पर कार्रवाई की जाएगी। लेकिन आज 11 बजे से नामांकन की शुरुआत होगी और 3 बजे तक चलेगी। जी।
और अब चलेंगे हम फिरोजाबाद जितेंद्र के पास। जितेंद्र, आपने कहा कि वहां पर आज तो कोई नामांकन पत्र दाखिल करने नहीं आ रहा, कल से लोग वहां पर पहुंचेंगे इन नामांकन केंद्रों पर, तो आज से जब शुरुआत है और आज क्यों वहां पर प्रत्याशी नहीं पहुंच रहे?
देखिए शिवांगी, आज पहला दिन है तो लोग चाहते हैं कि पहले कोई आवेदन कर ले, क्या क्वेरियां आ रही हैं, इन सब चीज़ों को समझ लें।
हाँ। हम्म हम्म
और पहले दिन नामांकन अधिकांश देखे जाते हैं कम होते हैं, क्योंकि आज ही नामांकन पत्र खरीदेगा व्यक्ति, आज ही उसको दाखिल करेगा, ऐसा नहीं हो पाता। दूसरी जो बात, जो चुनाव आयोग के निर्देश की है, तो ऐसी स्थिति में उसकी गाइडलाइंस कराना, कंप्लायंस कराना, आयोग के निर्देशों का पालन करना जिम्मेदारी बनती है।
हम्म हम्म
भले ही कोई नामांकन ना करे, लेकिन प्रशासनिक अधिकारी और उनकी टीम आज मुस्तैद रहेगी। दिन भर रिहर्सल के रूप में मान लिया जाएगा, क्या कमियां रही उनको कल अपडेट किया जाएगा।
हम्म
जैसा कि आपने पूछा कि ऑफलाइन या ऑनलाइन में किस चीज़ में प्रत्याशी को ज़्यादा इंटरेस्ट रहता है, किस में ज़्यादा उसको अच्छा सहूलियत होती है, तो देखिए जो राजनीतिक दल हैं, जो बड़ी पार्टियां हैं, वो हमेशा ऑफलाइन आवेदन करना बहुत अच्छा समझती है, क्योंकि इस बहाने उनकी दमखम, जोर आजमाइश भी हो जाती है और प्रत्याशी के साथ लाभ लश्कर को भी लोग देख लेते हैं।
हम्म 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 हम्म
लेकिन जो बेचारे प्रत्याशी होते हैं, बेचारे इसलिए बोल रहा हूँ कि वो चुनाव लड़ना चाहते हैं लेकिन इन सब चीज़ों से बच के रहना चाहते हैं, भीड़ से और इलेक्शन कमिश्नर की जो गाइडलाइन है उसका अनुपालन ना हो सके, उल्लंघन हो जाए, तो इन सब चीज़ों में ऑफलाइन में उनको ज़्यादा अच्छा, सॉरी ऑनलाइन में ज़्यादा सहूलियत रहती है, आसानी से आवेदन कर सकते हैं।
हम्म हम्म
उनको मालूम है जनता जो वोट देगी वो उनके आग्रह पर देगी, हाथ जोड़ कर देगी, ना कि लाभ लश्कर को देखकर। तो दोनों चीज़ें हैं और दोनों तरह के प्रत्याशी चुनाव मैदान में उतरते हैं।
जी।
अब कौन प्रत्याशी कौन सी साइड को पसंद करता है ये उसकी अपने विवेक पर निर्भर करता है। हालांकि जो राजनीतिक दल हैं, बड़ी पार्टियां हैं, वो सारे आवेदन ऑफलाइन करेंगे, नामांकन पत्र कलेक्ट्रेट में जाकर करेंगे, जहां पर जाकर उनकी लाभ लश्करी देखी जा सके और जनता से भी वो अपना एक मैसेज भेजने का प्रयास कर सके। तो आज पहला दिन है और ये लगातार चलेगा। कल कई पार्टियों के आवेदन होंगे, उसके बाद परसों और तरसों, ये 3 दिन लगातार है।
हम्म
जैसा कि आपको बता दूं, ज्योतिषियों के अनुसार भी लोग आवेदन करने पहुंचेंगे।
जी।
कई विद्वान ब्राह्मण हैं, उन पर तमाम प्रत्याशी रात भर लगे रहे। आवेदन करने का समय, तिथि, ये सब चीज़ें समझने के लिए वो अपनी जुगाड़ सुगाड़ में लगे। हर एक चाहता है कि शुभ मुहूर्त में आवेदन किया जाए तो उसके फल शुभदायी होंगे।
हम्म
तो इन सभी इच्छाओं के साथ धार्मिक आस्थाओं को जोड़ते हुए ये आवेदन किया जाएगा।
हम्म
और कल कई प्रत्याशियों के आवेदन करने की सूचना है, शुभ मुहूर्त भी कल बताया जा रहा है।
जी
और देखिए, आवेदन करना प्रत्येक व्यक्ति की अपना विवेक है, लेकिन उसका परिणाम देना ईश्वर के हाथ में है। शिवांगी।
जी, चलिए आप तीनों नजर बनाकर रखिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया आपका फिलहाल तमाम जानकारियों के लिए। तो आज तीसरे चरण के लिए 16 जिलों की 59 विधानसभा सीटों पर नामांकन जो है वो जारी हो जाएगा। 11 बजे से शुरू होगा और 3 बजे तक नामांकन शुरू रहने वाला है। भारत निर्वाचन आयोग।